आज मैं बना रही हूँ एक ऐसी सब्ज़ी जिसे खाकर घर के सारे लोग बहुत ही खुश हो जाएँगे, क्योंकि ये कम इंग्रेडिएंट्स मतलब कि कम वेजिटेबल के साथ बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनती है। ये इसके अंदर जितने भी मैंने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं, वो सारे सबके घर में इजीली अवेलेबल हैं। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक आलू। मैंने यहाँ पे बड़े साइज़ का आलू लिया है और दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं। आलू को छील के हमें इस तरह कट कर लेना है। इसे हम थोड़ा सा पतला कट करेंगे ताकि आलू फटाफट से पक जाए। अगर आप इसे मोटा मोटा कट करोगे तो आलू पकने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। तो आलू को मैंने अच्छे से कट कर लिया है और अब इसे हमें अच्छे से वॉश कर लेना है क्योंकि आलू में बहुत सारा स्टार्च होता है तो इसे दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। चलिए आलू को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और अब ले लेते हैं एक कढ़ाई और कढ़ाई में ले लेंगे चार से पाँच चम्मच जितना तेल। यहाँ पे हमें ज़्यादा तेल नहीं चाहिए, चार से पाँच चम्मच तेल चलेगा। तेल गर्म हो जाए तुरंत हम डाल देंगे आलू और थोड़ा सा नमक। नमक डालने से आलू फटाफट से पक जाते हैं और अब इसे लो फ्लेम पे रख देंगे ढककर पकने के लिए जब तक ये अच्छे से कुक ना हो जाए। तब तक हम गूंथ लेते हैं रोटी के लिए आटा, क्योंकि ये सब्ज़ी के साथ मैं रोटी बना रही हूँ। आप पराठा, नान कुछ भी बना सकते हो। तो आटा मैंने ले लिया है छान कर। अब इसके अंदर डाल दूँगी मैं थोड़ा सा नमक और पानी। मेरी रोटियाँ एकदम सॉफ्ट बनती हैं। बहुत सारे व्यूअर्स कमेंट भी करते हैं कि आपकी ये रोटियाँ बहुत ही सॉफ्ट बनती हैं। तो मैं आटे में ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ, खाली नमक डालती हूँ और आटा मैं थोड़ा सा सॉफ्ट गूंथती हूँ और इसे अच्छे से मसल लेती हूँ। तो आटा आप जितना मसलोगे, जितना सॉफ्ट गूँथोगे, उतनी ही आपकी रोटियाँ अच्छी सॉफ्ट बनेगी। चलिए यहाँ पे आटा भी गूँथ गया है और हमारा जो आलू है वो भी अच्छे से पक गया है। तो अब ले लेते हैं काजू। तो काजू को इस तरह मैंने बीच में से दो कट लग मतलब कि बीच में से उसे कट कर लिया है, उसे दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। और अब सब्ज़ी में मतलब कि आलू में डाल देंगे काजू और थोड़े से बॉयल कॉर्न। तो अभी ये जो कॉर्न है उसका सीज़न चल रहा है, मार्केट में इजीली अवेलेबल है। तो मैंने उसे एक कॉर्न लिया है और उसे अच्छे से बॉईल कर लिया है और उसके दाने निकाल के इसके अंदर डाल दिए हैं। और अब ले लेंगे प्याज। प्याज को इस तरह बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे। इसे हम एकदम फाइन चॉप करने की ज़रूरत नहीं है। और टमाटर को भी हम इसी तरह बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। चलिए आलू और टमाटर भी कट हो चुके हैं। यहाँ पे हम बीच बीच में ये जो काजू है और ये हमने कॉर्न इसके अंदर ऐड किए हैं, उसे हमें थोड़ा सा फ्राई करना है तो हम उसे बीच में देखते रहेंगे। यहाँ पे मैंने ले ली है छः से सात कली लहसुन की और ये टुकड़ा वाला काजू जो आता है वो ले लेंगे क्योंकि हमें इसकी पेस्ट बनानी है तो साबुत काजू नहीं होगा तो चलेगा। तो ये देखिए काजू हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो ये जो आलू और काजू है और कॉर्न उसे हम निकाल लेंगे एक बाउल में। और अब फिर से दो से तीन चम्मच जितना तेल डालेंगे कढ़ाई में। पहले डाल देंगे लहसुन की कली, उसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, फिर डाल देंगे प्याज, उसे भी हमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। और अब डाल देंगे टमाटर और काजू, इसे हमें दो से तीन मिनट ढककर पका लेना है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो ये फटाफट से सॉफ्ट हो जाएँगे।
तो इसे हमें खाली सॉफ्ट होने तक पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। तो दो से तीन मिनट में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगे। तो ये देखिए, टमाटर और ये प्याज है, अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। और अब इसे निकाल लेते हैं एक मिक्सी जार में। इसे हमें पेस्ट बनानी है। तो पेस्ट बनाने के लिए हमें इसे थोड़ा सा ठंडा होने देना है। तो इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही इसकी पेस्ट बनाएँगे। तो जार में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और अब इसकी हम पेस्ट बना लेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही डालेंगे ताकि ये जो पेस्ट है एकदम बारीक बने मतलब कि एकदम महीन पीस जाए। चलिए अब निकाल लेते हैं थोड़े से खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक लाल सूखी मिर्च ली है, एक तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची। यहाँ पे कढ़ाई में मैंने फिर से दो से तीन चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो तेल में डाल देंगे एक चम्मच भर के जीरा। जीरा फूट जाए फिर डाल देंगे खड़े मसाले और उसके बाद डाल देंगे ये पेस्ट जो हमने बना के रेडी करी थी। और अब ऊपर से डाल देंगे बेसिक मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी और गरम मसाला। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले कम ज़्यादा कर सकते हो। और अब जार में बहुत सारा पेस्ट लगा हुआ है तो थोड़ा सा पानी डालेंगे जार के अंदर और अच्छे से धो के इसे डाल देंगे ये ग्रेवी के अंदर और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढककर हमें पका लेना है तकरीबन पाँच मिनट, एकदम लो फ्लेम पे पकाएँगे जब तक कि इसमें से तेल ना छूटने लगे। तो ये देखिए ग्रेवी में से अच्छे से तेल छूटने लगा है। तो अब डाल देंगे दो चम्मच भर के बटर। और बटर डालने के बाद ये जो हमने फ्राई किया था कॉर्न, आलू और काजू, इसे भी हम डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने बचा लिया है ऊपर से गार्निशिंग के लिए। तो ये देखिए फटाफट से 10 मिनट में हमारी सब्ज़ी बन के रेडी है। देखने में बहुत ही बढ़िया लगती है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो अभी इसे हमें फिर से पकाना है। इसमें से फिर से तेल और बटर छूटे तब तक इसे हम पका लेंगे। दो से तीन मिनट में हमारी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। तो एकदम लो फ्लेम पे इसे मैंने रख दिया है और यहाँ पे हमारा आटा भी एकदम रेस्ट करके रेडी है। तो इसके अंदर मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और अच्छे से मसल लिया है। चलिए अब बना लेते हैं रोटियाँ। तो आप देख सकते हो कि मेरा आटा कितना सॉफ्ट है। आटा जितना सॉफ्ट होगा रोटियाँ भी इतनी सॉफ्ट ही बनेगी। तो रोटी बनाने में हमें खाली इतना ध्यान रखना है कि आटा हमारा हार्ड नहीं होना चाहिए। अगर आपका आटा हार्ड हो गया तो रोटियाँ भी हार्ड ही बनेगी, मतलब कि सख्त बनेगी, एकदम सॉफ्ट नहीं बनेगी। तो यहाँ पे सारी रोटियाँ बना के मैंने रेडी कर ली है। आप यहाँ रोटी की जगह नान या फिर पराठा भी बना सकते हो। और ये रोटी बनाने की टेक्निक आप देख रहे हो कि मैं किस तरह बना रही हूँ। आज मैंने चिमटे का यूज़ नहीं किया है, लेकिन क्योंकि चिमटे से कई बार क्या होता है कि रोटी फट जाती है। तो यहाँ पे मैंने ये जो तावेता आता है, हमारे गुजरात में इसे तावेता बोलते हैं, तो बेलन और तावेता की हेल्प से मैंने सारी रोटियाँ बना ली हैं। आप देख सकते हो कि कितनी फुली फुली रोटियाँ बन रही हैं। चलिए रोटियाँ भी हमारी रेडी है, सब्जी भी हमारी बनके एकदम रेडी है। तो इसके ऊपर डाल देते हैं फ्राई किए हुए आलू, कॉर्न और काजू। तो यहाँ पे थाली मैंने लगा ली है और रोटी सब्जी के साथ मैंने सर्व की है खीर। अगर आपको खीर की रेसिपी चाहिए तो कमेंट करिएगा, आपके साथ मैं रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। तो आपको आज की रेसिपी कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।